मैं अमिशा तुमसे कहता हूँ लेकिन तुम मेरी बात को भी नहीं सुनते हो तुम्हें पढ़ाए करनी चाहिए नहीं करनी है देखो इसे क्या है इसे फ्लो ओफ टाइम कहते है जब तुम आलस करोगे तो ये टाइम इसी तरह बहर कर तुम्हारे उपर से यह ही निकल जाएगा वो क्या होता है डोरे माँ तुम्हें और समझाना पड़ेगा तुम तुम बिल्कुल भी समझदार नहीं यह नो बता और समझदार बनने के लिए तुम्हें पहले पढ़ाई करनी चाहिए समझ गए लेकिन आज टैस के लिए भी ज्यादा अच्छे से पढ़ाई नहीं की थी कैसाच्वी आज का रिसल्ट क्या होगा शायद जीरो मिलेगा मैं कुछ नहीं कर पा रहा हूँ मुझे सब पता है मैं कितने भी खोशिश कर लू लेकिन मुझसे कुछ नहीं होगा बड़ा मत सोचो ये क्या है इससे तुमें पता लगेगा कि तुम कितना नेगिटिव सोचते हो और ये कौन सा गैजिट है ये है इंबोडिमेंट मेर लोग टाइम की तरहा या नेगिटिव इंसान की तरहा इस गैजिट में कुछ शब्दों के एक्सपेशन्स भरे हुए हैं जिसे तुम गैजिट की मदद से देख सकते हो तुमने जो भी कहा मुझे कुछ समझ नहीं आया ये क्या था डोडिमाट एक कहावत है लोम्री की वज़ो से पुरा होना ये तुम यहीं बता रही है ये तो मज़िदार है मुझे वाट्राइ करना है ये चलोना नहीं है नोबसा मैंने निकाला था तुम्हें चीज़ें सिखाने के लिए लो क्या मैं इससे बहुत सी चीज़ें कर सकता हूँ इसका स्विच ओर कर देता हूँ तुम फिर से खेलने जा रहे हो हाँ मैं जा रहा हूँ मॉम तुम पढ़ाई नहीं कर रही हो मुझे बस इस साल के रिजल्ट का इंतधार है हेलो दोस्तों वीडियो में आगे बढ़ने से पहले मैं आपको एक एप के बारे में बता देता हूँ जिससे आप रोज के 10 से 15 मिनट देकर 400 से 500 रुपे के अर्निंग्स आसानी से कर सकते हो बस आपको डिस्क्रिप्शन में दिये गए लिंक पर क्लिक करना है और अप को डाउनलोड कर लेना है लेकिन ध्यान नहीं आपको नीचे दिये गए लिंक से ही डाउनलोड करना है जिससे आप फ्री में गेम खेल सकेंगे इस अप को इंस्टॉल कर लेना लेंगवेज सेलेक्ट करना फोन नंबर वैरिफाई करना है और अपना यूजर नेम दे देना है अब मैं आपको एक ट्रिक देना चाहता हूँ आपको सबसे पहले इस एप में मेट्रो सफर गेम खेलना है जैसे मैं खेल रहा हूँ क्योंकि अगर कोई न्यू यूजर इस गेम को खेलता है तो उसके इस गेम में विनिंग चांस 100% हो जाता है या गेम अब बस खत्म ही होने वाला है और आप लोगों के सामने लाइव में इस गेम को विन कर गया तो देर किस बात की जाएए जल्दी से डाउनलोड कर लीजिए इस एप को लालालालालाला पाई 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 नवीता तुम हमेशन निगेटिव रहते हो और मुझे तो देखो मैं हमेशा कितना ज्यादा खुश और हस्ता रहता हूँ आज भी दो लोगों ने मुझे अपने साथ खाने पर आने के लिए कहा है अब मैं इस कन्फीजन में हो, मैं किस के साथ जाओं अरे, मैं लाल हो गया इसका मतलब है ये इसका मतलब ये चूट कह रहा ये चूट ने ये, ये सच सच है अचानक अब नोबटा चमक ने लगा तुम कितना क्यों बहुत है अरे, तुम यहाँ हो अरे, तुम दोनों इतने लाल और इतने चमक दर क्यों लग रहे हो क्यान? खुश खबरी है, अबसे ग्रांड पर बेस्बॉल की स्पेशल ट्रेनिंग होगी बॉल अच्छे से पकड़ना तुम सब क्या कर रहे हो, अच्छे से पकड़ो वहाँ कहीं सब भी कर रहे है मैं अपनी टेस्बॉल नहीं पकड़ सकता हूँ जी यान क्या हुआ सुनियो मुझे तुमारे बगल में खड़े होकर तुम्हें शांदर स्विंग करते हुए देखना है क्योंकि मैं अपनी प्रैटिस्विंग की जगए तुम से सौग नजाद आच्छे से सीख सकता हूँ न इच्छी है सुनियो, अब तुम क्या चरू अरे वाजी यान त्यार हो जाओ अच्छी से पकड़ना आप ठीक है ठीक जो क्या कर रहे हो, बहुत सही से पकड़ो सही से पकड़ो ना, सही से पकड़ो जी अन, तुम वाकई किसी भी किलाई से कम नहीं हो क्या सच में सुनियो हाँ मैं सच कह रहा हूँ तुम बड़े-बड़े मैच में खेल सकते हो मसका लगा चलो भी सुनियो मुझे अब शर्म आ रही है हाँ, वाकई बिसबॉल में किसी भी मैच में कभी भी कोई मुझे से जीए थी नहीं सकता है हाँ, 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 हाँ हाँ, कि लाड़ी सुनियों से क्या कह रहा होगा वो जरूर उसे मसका लगा रहा होगा मसका? तुम जैसे ना समझ से निपटना पहुँच अब अचान होता है जब तुम किसी से जूट बोलते हो और वो कुश हो जाते है तुम ने मुझे जूट कहा अरे वाज जियान, तुम तो ना सुनियों मेरा दोस्त भागे जाकर बड़े-बड़े मैच खेले बाला है ये दिकर में बहुत कोश हो तुम इतना मसका क्यों लगा रहे हो अरे नहीं जियान, मैं तो स्रच में पूरे मन से तुमारी इतनी अच्छी अच्छी तारिफ करा हूँ हाँ लेकिन तुम लाल हो रहे हो तुम जूल कह रहे हो नीयों मेरा मजाव पुराने की तुमारी हिपकेते हुई ये तो बहुत मज़िदार गैजट है अरे हाँ, मैं अभी जाकी ये गैज़े शिजुका को भी दिखाता हूँ जीज़ों फिर से चबंगने लगा जीज़ों का देखी सुकी लगता नहीं कि आज के डश्च पर मेरे 90 मार्क सा आप आएंगे देखी सुगी देखी सुकी तुमारी तुपूरे माक साइंगे ना मैं कोशिश तो पूरी करता हूँ लेकिन मज़े भी तुमारी तरह हमेशा पूल माक स चाहिए ऐसा बत कहो शिजुका थाईस तक तुमारी शिटे बहुत आए जाए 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 अगरे अरे नहीं प्लीज मुझे माफ कर दो नहीं मैं तो बच गया हूँ डोरे मान कभी कभी मैं सोचता हूँ शिजुका दे की सुखी के साथ इतना क्यू रहती है तुम बहुत चाहती नेगिते वो जाते हो नोबिता वो पढ़ाई में अच्छा है स्पोर्समेन भी है समझदार है वो बहुत अच्छा लेरिका है मैं उसके सामने कुछ नहीं ना बटा इसका मतलब क्या है डोरे मान इसका मतलब होता है कि दुख की कहराई में गिर जाना अरे हाँ ये मुझ पर भी लाग होता है ना बस थोड़े साथ थोड़े सा चलनों वापिस घर चलते हैं पढ़ा नहीं इसे ही बहुत भारी हो गया है हमारे शरीर भारी नहीं होता हमारा मन भारी हो जाता है अरी हाँ इसे कहते हैं मन का भारी होना और जिस तरह से मैं चड़ रहा हूं उसे कहते हैं काटो भरा रास्ता तुम अची चीज़ नहीं सोच रहो नौबिता सुड़ी से शान्त हो जाओ प्लीज तुम्हें अची चीज़ों के बारे में सोचना होगा जा नहीं सोच पारा फूरी दुनिया थेरे में नौबिता चेलो तुमसे अपला जोर दो लेकिन अगर तुम्हें तुम कभी भी बही बात नहीं समझते चले जाओ डोड़ी मॉल पर नो बता कोई भी मुझे नहीं समझता मुझे ऐसा लग मैं जैसे मैं बहुत ज़ादा अकेला हूँ पर सबसे दुखी इत्राण हूँ पर नो बता कि आवाज अच्छी बात है तुमसे बात करनी थी मेरा रिजल्ट अच्छा नहीं इसलिए आप मुझे डाटने आये हैं ना क्यों डाटूंगा तुम जानते हो तुम्हें कितने मार्क्स मिले हैं पता नहीं लेकिन मुझे हमेशा जो सही जवाब लगता है वो आखिम में गलत ही निकलता है लेकिन तुमने इस बार ज्यादा गलतियां नहीं किये हैं तुम्हें मिले हैं 65 मार्क्स तुम कभी कभी तो अच्छी पढ़ाई करते हो 65 मार्क्स इसे क्या हो गया? इसाथ में आस्पान में हो राइस हैं ओचा इसे जैसे खुशी में चल्डा है हाँ हाँ मैं जानता हूँ यह प्लम का फूल है यह तो वो तो दिख रहा है और यहां भी है हाँ यह अच्छा लग रहा है हाँ हाँ क्या हाँ मुझे कल से कुछ अलग लग रहा है शायद कोई तो पास आ रहा है शायद उसके बहुत बड़े-बड़े कदम है वो क्या है मुझे कुछ दिखाए नहीं दे रहा लेकिन कोई बड़ा लग रहा है हाँ इसे वही हवाँ विशायद को लाने वाला होगा यह खुश बोता है यह गरम है हाँ यह तो यह तो स्प्रिंग के कदम है कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो